दोस्तों, आज हम सबके लिए बड़े गर्व की बात है कि दुनिया के सामने इस हिंदुस्तान ने झंडे गाड़ दिए हैं। इस वीडियो में हम तीन टॉपिक पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले उस खुशी की बात कर लेते हैं जिसके चलते हम सब लोग बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं अपने आप में गौरवान्वित महसूस कर रहे हैं, क्योंकि भारत को चांद पर सफलता मिल गई है। Chandrayan-3 ने चांद की सतह पर उतरकर इतिहास रच दिया है। चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरने वाला भारत पहला देश बन गया है। अभी तक दुनिया के किसी भी देश ने इस दक्षिणी ध्रुव पर अपना कोई यान नहीं उतारा है। भारत अकेला ऐसा देश है जिसने अपना यान उतार दिया है। जी हाँ, चंद्रमा पर विक्रम लैंडर की सॉफ्ट लैंडिंग के बाद प्रज्ञान रोवर उसमें से निकलेगा और चंद्रमा की सतह पर घूमकर शोध करेगा और जानकारी जुटाएगा। 14 जुलाई को दोपहर दो बजकर पैंतीस मिनट पर श्रीहरिकोटा से उड़ान भरने वाले Chandrayan-3 ने अपनी 40 दिनों की लंबी यात्रा पूरी कर ली है और चांद पर सफलतापूर्वक अपने जड़े कह सकते हैं, अपने पैर जमा लिए हैं और पूरी दुनिया को यह बता दिया है कि हिंदुस्तान जो भी करना चाहे वो कर सकता है। ये अब सांप सपेरे वाला देश नहीं बचा। लेकिन हाँ, इसके पीछे किसी भी राजनीतिक पार्टी को जोड़ने की कोशिश कोई ना करे तो बेहतर है, क्योंकि हम देखते हैं इस देश का मीडिया हर चीज में राजनीति पॉलिटिक्स घुसेड़ देता है कि फलाने की वजह से ऐसा हुआ, फलाने की वजह से हम वहां पहुंचे। ना साहब, ये सारा करिश्मा, ये सारा कहीं ना कहीं जादू, ये सारी मेहनत इसरो के उन वैज्ञानिकों के लिए हैं जिन्होंने बहुत मेहनत की और आखिरकार ये मुकाम हासिल किया। तो इसके लिए किसी भी राजनीतिक पार्टी, किसी भी नेता को श्रेय देने की कोशिश ना की जाए। इसरो के वैज्ञानिकों को कहीं ना कहीं यह सारा श्रेय जाता है, उन्हें सलाम पहुंचे कि दुनिया को दिखा दिया कि हिंदुस्तान भी अब बड़ा ताकतवर बनता जा रहा है और इसको बनाने के पीछे उसमें काम करने वाले उसके जो लोग हैं वो हैं। तो 140 करोड़ के इस देशवासियों के लिए ये बड़ा गर्व करने वाला दिन है कि हम वहां पहुंच गए हैं जहां पहुंचने की फिराक में कई सारे विकसित देश लगे हुए हैं, लेकिन पहुंच नहीं पा रहे हैं। तो एक बार फिर से तमाम इसरो के वैज्ञानिकों को सलाम पहुंचे जिन्होंने ये करिश्मा कर दिखाया है। चलिए अब हम दूसरे टॉपिक पर बात कर लेते हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ब्रिक्स सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए दक्षिण अफ्रीका पहुंचे हुए हैं। दक्षिण अफ्रीका पहुंचने पर बीती रात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का स्वागत कुछ इस तरह से हुआ। अब देखिए।
तो दोस्तों पहले तो मैं डर गया था, फिर पता चला कि ये लोक नृत्य की सलामी है। जी हाँ, और भी जानकारी वहां से निकलकर सामने आई है जो मोदी जी ने वहां कही है। तो मोदी जी ने क्या-क्या बात कही है वो मैं आपको बता देता हूं। आज इन तमाम बातों का एनालिसिस या पोस्टमार्टम करने का मन नहीं है मेरा, लेकिन इन जो बातें वहां बोली है उनको आप भी जानते होंगे और मैं भी जानता हूं। तो क्या-क्या बोलिए उस पर हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो प्रधानमंत्री जी ने कहा कि भारत के लोगों ने देश को दो हज़ार सैंतालीस तक विकसित राष्ट्र बनाने का संकल्प लिया है। जी हाँ, दो हज़ार सैंतालीस तक हम विकसित राष्ट्र बन जाएंगे। भारत जल्द ही फाइव ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बन जाएगा। ऐसे में आने वाले वर्षों में भारत दुनिया का ग्रोथ इंजन होगा। जी हाँ, उसके बाद ब्रिक्स देश मिलकर ग्लोबल साउथ के विकास में योगदान दे सकते हैं। इसके लिए आपसी भरोसा और पारदर्शिता बहुत जरूरी है। भारत में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को लेकर हालात सुधरे हैं और सरकार ने इन सुधारों के लिए मिशन मोड में काम किया है। वैसे मैं इस पर थोड़ी सी अपनी तरफ से बात जोड़ देना चाहता हूं कि भारत में बिजनेस करने के हालात सुधरे, मोदी जी ने यह कहा है। लेकिन बीते कल ही हमने एक वीडियो बनाया जिसमें अमेरिकी जो पूर्व राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने फॉक्स न्यूज़ को एक इंटरव्यू दिया, उसमें कहा कि जो हार्ले डेविडसन भारत से भागी है ना कंपनी, अपना बोरिया बिस्तर समेट के गई है, उनके कर्ता धर्ता से ट्रंप ने बात की होगी तो पता चला कि भारत में बहुत ज़्यादा टैक्स लगाया जाता है, ऐसा हार्ले डेविडसन वालों ने कहा, और वो फॉक्स न्यूज़ पर इंटरव्यू भी हैं। तो ट्रंप ने यह कहा कि अगर भारत में इस तरह से टैक्स लगाया जाता है, हमारे देश के कंपनियों को वहाँ बराबर मौके नहीं मिलता, तो आने वाले वक्त में अगर मैं फिर से वहाँ का राष्ट्रपति बना दो हज़ार चौबीस में, तो हम भी भारत पर उसी तर्ज पर कर्ज लगाएंगे, कर लगाएंगे जिस तरह से भारत लगाता है। उसके बाद विगत सात आठ सालों में अगर आप गूगल करोगे तो आपको पता चलेगा कि दर्जनों दर्जनों इंटरनेशनल कंपनियां इस देश से आउट ऑफ हो चुकी है, अपने बोरिया बिस्तर बांधकर भाग चुकी है। चाहे हार्ले डेविडसन की बात कर लीजिए, चाहे फोर्ड मोटर की बात कर लीजिए, चाहे जनरल मोटर की बात कर लीजिए, चाहे एक जापानीज कंपनी की कोई ऑटोमोबाइल कंपनी है, डस्टन शायद है, मुझे नाम, हाँ डस्टन, उसकी बात कर लीजिए, और भी कई सारी हैं। क्यों भाग रही है? खैर, मोदी जी ने कहा कि हम फाइव ट्रिलियन वाली इकोनॉमी बन जाएंगे, बेशक बन जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन इस देश की अस्सी करोड़ पब्लिक आपके पांच किलो अनाज पर निर्भर है मोदी जी। खैर, आगे हम इस पर भी बात करेंगे। तो ये मैंने बिजनेस की बात करते हैं। खैर, मोदी जी ने आगे कहा है कि स्टार्टअप्स की भी उन्होंने कहीं कहीं बात की है और कहा कि भारत में दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम है और देश में सौ से ज़्यादा स्टार्टअप मौजूद है। इस पर भी हम किसी दिन बात करेंगे, इसका डेटा भी मेरे पास है, लेकिन आज मैंने कहा ना, आज बड़े गर्व की बात है, इसलिए हमने इस अपनी बड़ी जनसंख्या के कारण हम एक बड़ी अर्थव्यवस्था हो सकते हैं, लेकिन हम अब भी एक गरीब देश हैं। 2601 डॉलर प्रति व्यक्ति आय के साथ हम विश्व में एक सौ उनचालीसवें हैं। हम ब्रिक्स और जी ट्वेंटी देशों में सबसे गरीब हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा गरीब हमारे यहाँ हैं। ये मेरे अपने शब्द नहीं है, दरअसल भारतीय रिजर्व बैंक के पूर्व अध्यक्ष डी सुब्बाराव ने एक कहीं ना कहीं अखबार का आर्टिकल देख रहा था, उसमें ये बातें लिखी हुई दिखाई दी, यानी कि डी सुब्बाराव साहब का एक कहना है और बेशक उनकी बात हंड्रेड परसेंट सही है, क्योंकि हमारी जो पर कैपिटा इनकम है वो अगर छब्बीस सौ डॉलर के आसपास है तो बहुत कम मान के चलिए, छब्बीस सौ डॉलर को आप कन्वर्ट कर लीजिए रुपये में तो कितनी होगी। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें इस देश में अभी तो करना है। हम अगर आंकड़ों के माध्यम से ही फाइव ट्रिलियन की इकोनॉमी बन जाएंगे या दुनिया की तीसरी इकोनॉमी बन जाएंगे, जो भी होगा, क्या इस देश की पब्लिक की स्थितियां, इस देश के पब्लिक के हालात, महंगाई, बेरोजगारी, स्वास्थ्य सेवाएं, एजुकेशन सिस्टम, ये सारी चीज़ें बेहतर होगी क्या आने वाले वक्त में? क्योंकि मोदी जी दावा कर चुके हैं कि हम फिर से सत्ता में आ रहे हैं, तीसरे टर्म में हम इस देश को बहुत आगे लेकर जाएंगे, तो क्या वाकई में उनके तीसरे टर्म में ये देश आगे जाएगा नहीं जाएगा, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। चौबीस के चुनाव हैं और चौबीस के चुनाव के पहले क्या-क्या किया जा सकता है, क्या-क्या हो सकता है, ये तमाम चीज़ें आप और हम अच्छे तरीके से देखते रहेंगे, समझते रहेंगे और चौबीस में सत्ता को पलटते हुए या सत्ता को फिर से देश की गद्दी पर तीसरी बार राज करते हुए देखेंगे। ये भी बड़ा अहम विषय होगा देखने वाला। ये था वीडियो, कैसा लगा ज़रूर बताएं। नमस्कार।